लोग देखेंगे कि रोल मेंधी की से कहते हैं, इससे हम चूडी वारी मेंधी भी कह सकते हैं, जो हमारे हातों के उपर इस तरह से रोल की टाइप हम बनाते हैं इसे, let's start पहले हमें से चूडी के इसमें सारे शेप को बना लेना है जो भी हमारे डिफरेंट शेप सहोंगे, यदिकरता है कि इस तरह के शेप सम्थ बनाते हैं, इसमें शेप आठक्टिव से बनाना हैं अब हम इसके अंदर जैसे हमें सारे शेप्स बना ली हैं अब इसे अंदर सुन्दर सी चोटी चोटी टाइनी टाइनी डिजाइन बनानी हैं ताकि यह शेप बहुत ही ओटके दिखें बहुत ही अच्छे दिखें पूरा फीलो ने पर यह बहुत सुन्दा दिखता है और एक बात करना कि हर शेप में कुछ थोड़ी सी डिफरेंट डिजाइन होनी चाहिए सारे शेप एक पराना दिखें थोड़ा सब जीन जोगा तो भी सुन्दा दिखेगा इस तरह से जसमें डिफरेंट डिजाइन्स हमारे शेप से उनके अंदर फील कर रहे हूं इसी तरह से डिजाइन्स को फील करना है एक पर आप देख रहे हैं कि जो लीव्स है पो मैंने भी छोड़े हुए है उन्हें फीलिंग किया है क्योंकि उसमें हम लोग शेड कर देंगे तो यह जब इस तरह की मेंदी बनती है तो उसमें अगर हम शेड कर देते हैं डिजाइन के सब तो वह बहुत ही उठके दिखती यह बहुत ही अच्छी दिखती है बहुत ही ब्यूटिफुल दिखती है जस तरह से अब देख रहे हैं कि सारे लीव्स में मैं इस तरह से शेडिंग कर रहे हूं बहुत ही ब्यूटिफुल लगे कही है हमारी यह बैंगल महंदी में छूड़ी वाली महंदी में जैसे अब देख रहे हैं कि मैंने सारे shapes को इताइनी design से feel किया है वाल जो हमारी leaves है उसे मैंने shading किया है ताकि वो और जादा beautiful दिखे यह जो हमारी blank spaces है कि एकदम कोरी ना दिखे इसको feel करने के लिए हम इस तरह के small dots की designs भी बना सकते हैं जो बहुती beautiful दिखती है बनने के बाद जो स्टरा से रोल महंदी हमारी रेडी हो गई है जो से हम बैंगल महंदी भी कहते हैं चूडी महंदी बहुत ब्यूटिफुल लगती है हाथों पे पीछे आगे पूरी एक तरह से रिंग टाइप हम लोग बना लेता है जो दिखने में बल्कुल भरी-बरी सी ल अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए थैंक यू